फरिदाबाद नगर निगम कमिशनर यश्पाल यादब ने फिर से दिखाया कि वे कुशल अधिकारी हैं बने का सुच फरिदाबाद अभ्यान को लगातार गती देने में जुटे हुए हैं आपको बता दें कि NHPC और MCF के बीच 50 लाग का MOU साइन हुआ है जोगी फरिदाबाद को सच बनाने में मददगार साबित होगा आईए सुनते हैं नगर निगम कमिशनर ने क्या कहा NSPC और Municipal Corporation का रिष्टा काफी पुराना है मैं सबसे पहले यह बताना चाहूँगा कि जहां पर आज NSPC का Office Headquarter जो है और इनकी जो Residential Colony है मिन्सपल Corporation की जमीन के ऊपर है और हमने इनको यह जमीन बेची थी काफी पहले एक बहुत बड़ा organization है जो नेशनल लावल के ऊपर काफी बड़े काम कर रहा है और इनके पास में काफी CSR funds भी होते हैं जिसके मादिन से विविन ने तरह के कामों के अंदर अपना contribution देते हैं फरिदाबाद के अंदर भी मैं as deputy commissioner जब काम कर रहा था तो मैंने इनसे request की थी और सिक्षित अर्याना है हमारा एक project था जो बच्चों के लिए था उसमें भी इनोंने contribute किया था स्वच फरिदाबाद बनाने की मोहीम चला रहा है उसके अंदर इस पैसे को हम खर्च करेंगे और मैं इनका दन्यवाद भी करना चाहता हूं और यह विश्वास भी दिलाना चाहता हूं कि जो पैसा आप दे रहें उससे नाकिए फरिदाबाद के लोगों को फाइदा होगा इस सारे पैसे को हम स्वच भारत मिशन जो हमारा है जिसके तहरे फरिदाबाद को स्वच बनाने की मोहीम हम जो चला रहे हैं उसके अंदर हमें एक्विपमेंट्स चाहिए होते हैं उन एक्विपमेंट्स की परचेज के लिए इसको खर्च करेंगे इसके अलावा अगर तो उसी काम केंदर ये पैसा काप चो. NHPC एक मिनीरत में कंपनी है और इसका Head Office फरीदबाद में है. हम अपनी ड्यूटी समझते हैं कि फरीदबाद के जनता के लिए कुछ करें. इसी संदर में हमें कही प्रोग्राम्स फरीदबाद के जनता के लिए रखे हैं और जिसमें एक नई महीम यह है कि हम फरीदबाद को स्वच बनाने के लिए मुनिस्विल कार्पोडिशन के साथ हम हाथ मिलाई हैं और उसमें 50 लैक्स फपीस की ट्रेक्टर टॉलीज और स्वच्छता के लिए कंट्रिबूट करना चाहते हैं. ऐज हमरा मीयू साइन हो गया है इस रिफ्रेंस में मुनिस्विल कार्पोडिशन हरीदबाद का आवररीओ NHPC की तरफ से हम आहवारी हैं कि हमें मुनिस्विल कार्पोडिशन हरीदबाद मैं NIPC को सच रखने के संबंद में हमें मौका दिया nó is really thankful to MZF also सिटी में इस प्रोग्राम के हमेशा साथ रहेंगे और हमेशा घरते जाएंगे